हेलो एवरीवन, आज के इस लेक्चर में चलेंगे एक ट्रिप पे और इस ट्रिप की शुरुआत होती है Black sea से, जहां हर कोई अपनी दादागिरी चलाना चाहता है। Russia ने वॉर छेड़ दी है Ukraine के ऊपर और Ukraine के लिए अच्छी बात यह है कि यहाँ के प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की जी अलग ही गजब का करेज दिखा रहे हैं। पर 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 Russia कौन सा हार मानने वालों में से है? Russia ने आज के टाइम पे हर किसी को अपने इशारों पे नचाया हुआ है और पूरी दुनिया आज इन्हीं के इशारों पे नाच रही है। इन्हीं कठपुतलियों में एक है Germany. Germany जो फिलहाल Russia से गैस इंपोर्ट करता है, लेकिन दुविधा यह है कि ना प्रॉपरली गैस इंपोर्ट हो पा रही है, ना ही पूरी तरह से रिजेक्ट हो पा रही है। यहाँ से बढ़ेंगे towards Aegean Islands. Aegean Islands Mediterranean Sea के पास पड़ते हैं और यहाँ चल रही है एक जंग। जंग है दो देशों की इन आइलैंड ग्रुप्स के लिए। आज के इस लेक्चर में लेंगे यहाँ विराम कुछ और लोकेशंस के साथ, लेकिन आगे आने वाले टाइम में हम चलेंगे सुएज कैनाल की तरफ। सुएज कैनाल और इजराइल से हम बढ़ेंगे जिबूती की तरफ। ये जिबूती वो लोकेशन है जहां से आगे जाएंगे तो अफ्रीका की ग्रेट ग्रीन वॉल की तरफ चलेंगे। लेकिन अभी ये सब तो सिर्फ ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है।
Hello my dear learners, welcome to IAS Sure Shot. मेरा नाम है मयूरी भागवानी और आज हम बात करने वाले हैं Geography Mapping की। Geography Mapping में places in news की बात करेंगे, उन प्लेसेस की, उन लोकेशंस की बात करेंगे जो current affairs में रही हैं और ये लोकेशंस बड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके UPSC एग्जाम और साथ में state psc के लिए। जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं, स्पेशली सिविल सर्विसेज एग्जाम्स जो हैं, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ट्रेंड की बात करूं तो UPSC 2022 में इस Geography Mapping से चार क्वेश्चन आए थे, तो अगर आप ये चार क्वेश्चन सही कर लेते तो आठ नंबर आपके पक्के थे। ओके, तो इसीलिए अभी UPSC 2023 भी अप्रोच कर रहा है, तो हम आपकी इसी जर्नी को आसान बनाना चाहते हैं, इसीलिए आए हैं Geography Mapping. साथ में Geography Mapping के साथ एक LAKSHYA PROGRAM लेकर आए हैं। ये LAKSHYA PROGRAM क्या है? देखो, आज तक का सबसे रिवोल्यूशनरी प्रोग्राम है, क्योंकि यहाँ पे हम UPSC 2023 Prelims की तैयारी करा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 23 रुपीज में। इसके अंदर आपको मिलेंगे current affairs का targeted coverage through video lectures, साथ में आपको मिलेगा डेली current affairs क्विज और इसके अलावा इसी तरह के Geography Mapping sessions, strategy sessions and unlimited doubt sessions. अगर इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हो तो ऊपर यहाँ एक लिंक ब्लिंक कर रही होगी, आप उस पर जाके, उस वीडियो पे जाके पूरा चेकआउट कर सकते हो। अगर परचेज करने के इच्छुक हो, एनरोल करना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में मैं इसकी लिंक डाल दूंगी। अच्छा, ये जो बैच है एक फरवरी से शुरू हो रही है और एक फरवरी देखो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे जैसे एग्जॉस्ट होता जाएगा हमें इस कॉस्ट को बढ़ाना पड़ेगा, तो अभी फिलहाल के लिए ये कॉस्ट रुपीज़ ट्वेंटी थ्री है।
बढ़ते हैं आगे और हमारा पहला आज की लोकेशन हम देखेंगे, Black sea हमारी लोकेशन है। Black sea न्यूज़ में क्यों थी? क्योंकि Russia Ukraine वॉर जो हुआ उसके पीछे कई सारे फैक्टर्स थे, उनमें से एक फैक्टर था Black sea. Black sea के ऊपर हेजिमनी चाहता है Russia और इसीलिए यहाँ पे Ukraine के ऊपर अटैक कर दिया Russia ने। तो Black sea बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट लोकेशन है, स्ट्रैटेजिक लोकेशन है, मेडिटेरेनियन सी से सीधा नाता है इसका। तो देखो जरा लोकेशन देखते हैं, यह है वर्ल्ड मैप, यहाँ पे ये रहा हमारा प्यारा भारत और यहाँ से अगर आप इस साइड जाओगे, नॉर्थ वेस्ट में जाओगे तो यहाँ आपको दिख रही है मेडिटेरेनियन सी। मेडिटेरेनियन सी के साइड में आपको दिखेगी ये रही Black sea, ठीक है। Black sea के नीचे टर्की, ऊपर Ukraine है, ठीक है। तो इस Black sea की हम बात कर रहे हैं और इस Black sea को यूक्साइन सी भी कहते हैं, बहुत कम लोगों को पता होगा। तो अगर UPSC में ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो आप लोगों को टेंशन ना हो, इसीलिए यहाँ पे बता दिया। यूक्साइन सी इसका नाम है Black sea का। Black sea के आसपास कौन कौन सी कंट्रीज हैं? Ukraine है, Russia है, जॉर्जिया है, टर्की है, बुल्गारिया है और रोमानिया है। ये छह कंट्रीज हैं। इनको ज़रा मैं जूम करके भी आपको दिखाऊंगी तो उसकी टेंशन मत लो, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा यहाँ पे आपको कुछ स्पेशल माउंटेन रेंजेस देखने को मिलती हैं, कुछ पीक्स देखने को मिलती हैं, जैसे पॉन्टिक जो है वो इसके साउथ में आता है टर्की के आसपास, ठीक है। इसके बाद कॉकेशस जो है वो यहाँ पे आएगा ईस्ट में, इस Russia के आसपास, Russia जॉर्जिया वाले रीजन में, और क्रीमियन माउंटेन रेंजेस ऊपर आएंगे Ukraine के आसपास। यहाँ पे देखो जरा, अगर हम इंडिया से ऊपर जाएं तो ये आ गया हमारा Russia, है ना। ये Russia की एक खासियत है, Russia आधा एशिया में है आधा यूरोप में है, और ये Russia ही है जो एक मेजर पार्टी है इस Russia Ukraine वॉर में। उसके अलावा अभी टर्की की बात कर रहे थे ना, टर्की भी एक ऐसी कंट्री है जो आधी एशिया में है और आधी यूरोप में है, ठीक है। तो आधा आधा ये दोनों कंट्रीज Russia और टर्की आधी एशिया में है और आधी यूरोप में है, ठीक है, समझ गए। बढ़ते हैं आगे, देखो जरा जूम करके देखते हैं Black sea को। ये रही हमारी Black sea. मैं बात कर रही थी ना कि छह कंट्रीज इसके आसपास पड़ती हैं, जरा देखो ये छह कंट्रीज कैसे याद रख सकते हो। Tea and burger, tea and burger, ये एक कोड बना लो, ठीक है। आप अपने दोस्तों के साथ जाते होगे कोई कैफे वगैरह में तो टी एंड बर्गर जरूर लेते होगे, तो टी एंड बर्गर के नाम से आप इसको याद रख सकते हो Black sea को। टी यहाँ पे स्टैंड्स फॉर टर्की, ठीक है, ये टर्की देख रहे हो, एक साइड तो टर्की है। बी स्टैंड्स फॉर बुल्गारिया, ठीक है, U stands for Ukraine, R stands for Romania, G stands for Georgia, ये छोटा ही है मतलब ये नहीं है इसमें इंक्लूडेड, और बड़ा आर जो है दैट इंक्लूड्स Russia. तो Turkey, Bulgaria, Romania, Ukraine, Russia, Georgia, ये सारी कंट्रीज हैं, छह कंट्रीज जो Black sea को सराउंड करती हैं। याद रखना मोल्दोवा नहीं करती है क्योंकि मोल्दोवा तो खुद यहाँ पे आ ही नहीं रही है कोस्ट तक, ठीक है। तो मोल्दोवा इसको सराउंड नहीं करती, मोल्दोवा एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, ठीक है। तो याद रखना Turkey, Bulgaria, Romania, Ukraine, Russia, Georgia, पक्का क्वेश्चन आ सकता है इसके बारे में UPSC में, ठीक है। अच्छा, सी ऑफ अजोव भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है। देखो जरा Black sea के ऊपर आप जाओगे यहाँ पे, तो यहाँ पे एक एक्सटेंशन आपको देखने को मिलता है सी ऑफ अजोव का।
ये वाला जो रीजन है ना, ये है क्रीमिया। ये क्रीमिया की बात करूंगी आगे, जो पहले ही Ukraine से छीन लिया था Russia ने। ये Ukraine का ही पार्ट था क्रीमिया भी, लेकिन इसको भी Russia ने छीन लिया था और ये बात है 2014 की। इसी क्रीमिया के पास में ये देखो सी ऑफ अजोव है। ये सी ऑफ अजोव Black sea का ही एक्सटेंशन है और Black sea और सी ऑफ अजोव के बीच में एक स्ट्रेट पड़ता है। इस स्ट्रेट को बोलते हैं strait of Kerch, strait of Kerch इसको बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, ये जो Black sea है ये एक एनॉक्सिक वाटर वाली सी है। एनॉक्सिक वाटर यानी कि इसमें ऑक्सीजन लेवल बहुत कम है। तो ऑक्सीजन लेवल कम होने के कारण Black sea को एनॉक्सिक रिवर, एनॉक्सिक वाटर कहा जाता है, एनॉक्सिक रीजन कहा जाता है। लेकिन याद रखना इधर सैलिनिटी काफी कम है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कई सारी रिवर्स हम अभी देखने वाले हैं आगे, नीपर, नीस्टर, बहुत सारी रिवर्स हैं जो Black sea में आके गिरेंगी, तो ये अपने साथ फ्रेश वाटर लाती हैं, इसलिए Black sea की जो सैलिनिटी है कम है, ठीक है। अच्छा, ये सी ऑफ अजोव देख रहे हो ना, जैसे ऊपर Black sea के सी ऑफ अजोव है, वैसे ही सी ऑफ मरमरा आपको देखने को मिलती है नीचे। ये सी ऑफ मरमरा भी Black sea का एक्सटेंशन मान सकते हो और Black sea यहाँ पे मेडिटेरेनियन सी तक पहुंचती है। कैसे? सी ऑफ मरमरा तक होते हुए ही, ठीक है। तो जरा अब इसको थोड़ा डिटेल में देखते हैं। देखो ये थी हमारी Black sea. Black sea के आसपास कंट्रीज कौन कौन सी है ये तो हमने देख लिया। Black sea के आसपास और छोटे छोटे सीज कौन सी है, एक तो है ये सी ऑफ अजोव, दूसरी है ये सी ऑफ मरमरा, उसके बाद आएगी एगन सी और उसके बाद आ जाती है मेडिटेरेनियन सी। तो अगर आप रास्ता नाप के चलोगे तो शुरुआत होती है सी ऑफ अजोव से, फिर आती है Black sea, फिर आती है सी ऑफ मरमरा, फिर आती है एगन सी और फिर आती है मेडिटेरेनियन सी, ठीक है। अब देखो सी ऑफ अजोव और Black sea को अलग करता है स्ट्रेट ऑफ कर्च। इसके अलावा Black sea और सी ऑफ मरमरा को अलग करता है बॉस्पोरस स्ट्रेट। ये वाला जो स्ट्रेट है ना, जहाँ इस्तानबुल दिख रहा है आपको, ये इस्तानबुल बेसिकली टर्की के अंतर्गत आता है और इसी इस्तानबुल के पास में बॉस्पोरस स्ट्रेट है, ठीक है। इसी बॉस्पोरस स्ट्रेट से आप सी ऑफ मरमरा में एंटर करते हो और सी ऑफ मरमरा से अगर आपको एगन सी की तरफ, मेडिटेरेनियन सी की तरफ जाना है तो यहाँ एक और स्ट्रेट पड़ता है। इस स्ट्रेट का नाम है डेंड्रनल स्ट्रेट। जिनको नहीं पता स्ट्रेट क्या होता है तो देखो स्ट्रेट एक ऐसी छोटी सी वाटर बॉडी है जो दो बड़ी वाटर बॉडीज को अलग करती है या जोड़ती है, आप कह सकते हो। ये है water body number one, water body number two. ये बीच में छोटा सा जो नहर है this is known as strait, okay. तो ये दोनों वाटर बॉडीज को जोड़ती है और ये लैंड नंबर वन है, लैंड नंबर टू, तो ये दोनों लैंड पार्ट्स को अलग करती है। जैसे आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे इस्तानबुल एक साइड पे, एक साइड पे ये वाला टर्की है, इन दोनों के बीच में पड़ रहा है ना ये बॉस्फोरस स्ट्रेट। वैसे यहाँ पे भी देखो सी ऑफ मरमरा के और एगन सी के बीच में डेंड्रनल सी स्ट्रेट है, ठीक है। तो ये तीनों स्ट्रेट, पहला कर्च का स्ट्रेट, दूसरा बॉस्फोरस स्ट्रेट और तीसरा है हमारा डेंड्रनल स्ट्रेट। ये तीनों स्ट्रेट को हम क्या कहते हैं? ये कहा जाता है कि ये टर्किश स्टेट सिस्टम है। ये तीनों स्टेट मिलकर टर्किश स्टेट सिस्टम बनाते हैं जो कि Black sea और मेडिटेरेनियन सी के बीच में ट्रांजिशन जोन का क्रिएशन करता है, ठीक है। तो इतना ही जानना जरूरी है आपके लिए Black sea के लिए। बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट बात करेंगे Ukraine की। Ukraine is one of the party in this Russia Ukraine war, इसीलिए काफी ज्यादा जरूरी है। और Ukraine के तो कई सारी सिटीज बहुत न्यूज में चल रही थी, कभी कोई सिटी पे Russia बम गिरा देता था, कभी कोई सिटी पे। तो देखो ये है Russia, ठीक है, और Russia को लोग अग्रेसर भी कह रहे हैं, यूएन तक अग्रेसर तक कह रहा है, यूएसए स्पेशली इसको अग्रेसर कह रहा है। लेकिन इंडिया की जो इक्वेशन है Russia के साथ अलग है। इंडिया जो है Russia का अलाय रह चुका है, तो हमने यहाँ पे डायरेक्टली Russia को अग्रेसर नहीं कहा है। इंडिया ने ये कहा है कि भाई जो भी प्रोसेस आपको सुलझानी है, जो भी ये वॉर हो रही है उसको रोको और डायलॉग के माध्यम से, डायलॉग के मीन्स के थ्रू अपना जो भी झगड़ा है उसको सुलझा लो, ठीक है। तो ठीक है, अभी देखो आईआर तो पढ़ नहीं रहे हैं, लेकिन मैं आपको Geography mapping के हिसाब से बता रही हूँ कि ये तो देखो Russia है, यहाँ ये आता है Ukraine. अब Ukraine के आसपास कौन कौन सी कंट्रीज हैं ये जानना भी बड़ा ज्यादा जरूरी हो जाता है। पहला तो देखो Russia के बाद यहाँ पे Ukraine आता है, Ukraine के जस्ट नीचे आती है Black sea, ठीक है। Black sea के बाद यहाँ आता है मोल्दोवा, ठीक है, मोल्दोवा के बाद आता है रोमानिया, फिर आता है हंगरी, फिर आता है स्लोवाकिया, फिर आता है पोलैंड, फिर आता है बेलारूस और फिर आता है Russia. फिर से देखो Black sea, Moldova, Romania, Hungary, Slovakia, Poland, Belarus, Russia. Question आ सकता है कि Ukraine को कौन कौन सी कंट्री सराउंड करती है, ठीक है, तो जरा याद रखना इस चीज को। और ये जो Ukraine है this becomes the part of Europe, okay. India से आप इस तरफ चलोगे नॉर्थ वेस्ट की तरफ तो Ukraine आता है Black sea के बाद, ओके। Ukraine में कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस और हैं, जैसे देखो ये कीव जो है ना, कीव इसका कैपिटल है। कीव जो है वो एक रिवर के ऊपर बेस्ड है, इस रिवर का नाम है नीपर, नीपर डी साइलेंट है यहाँ पे, ठीक है, नीपर इसको कहते हैं। इस नीपर के ऊपर ये कीव जो कैपिटल है वो बेस्ड है और यहाँ पे कीव रिजर्वायर भी आपको देखने को मिलता है। एक सिटी है खार्किव, ओके, उसके अलावा यहाँ पे एक पोर्ट देखने को मिलता है ओडेसा, ओके। यहाँ पे ये है क्रीमिया, जिसकी बात कर रही थी ना मैं कि क्रीमिया को Russia ने 2014 में ही एनेक्स कर लिया था, ठीक है। और यहाँ पे क्रीमिया को एनेक्स करने के पीछे यहाँ पे एक मेजर पोर्ट सिटी थी जिसके कारण Russia ने इसको एनेक्स किया। कौन सी पोर्ट सिटी थी अभी बताऊंगी, ठीक है। सी ऑफ अजोव अभी हम देख कर आ रहे हैं, ठीक है। अच्छा ये वाला जो रीजन है ना, ये रेड वाला लुहांस्क और डोनेस्क, ये रीजन था जहां से Russia ने बेसिकली Ukraine में एंट्री ली है। जरा जूम करके देखते हैं, ठीक है। तो देखो ये है Ukraine और Ukraine में ये रहा कीव। कीव जो है यहाँ पे कीव रिजर्वायर लोकेटेड है और ये जो रिवर सिस्टम है ना, ये नीपर वाला रिवर सिस्टम है जो यहाँ पे जाके गिरेगा इधर Black sea और सी ऑफ अजोव के आसपास, ठीक है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज देख लो। सबसे पहले ये खार्किव है, हमने अभी देखी। उसके अलावा यहाँ पे लीव है, ओके, इसके साथ ओडिशा है, इसके अलावा मारियोपोल है। ओडिशा के पास में यहाँ पे खेरसॉन भी आएगा, अभी दिखाऊंगी और जूम करके भी, ठीक है। ये क्रीमिया तो हमने देख ही लिया। अच्छा इसके अलावा ये वाला जो रीजन है लुहांस्क और डोनेस्क, ये दो रीजन ऐसे हैं जो यहाँ पे सेपरेटिस्ट रीजन रहे हैं, ठीक है। सेपरेटिस्ट रीजन क्यों रहे हैं ये? क्योंकि जो लोग यहाँ पे रहते थे वो रशियन एथनिसिटी के थे और उनका झुकाव हमेशा से Russia की तरफ था, और Russia ने इसी का फायदा उठा के इस Ukraine की कंट्री में एंट्री ली थ्रू लुहांस्क एंड डोनेस्क। याद रखना, क्वेश्चन पूछ लेंगे लुहांस्क एंड डोनेस्क जो है ये Russia के ईस्ट पार्ट में आते हैं कि वेस्ट पार्ट में, तो याद रखना कि ये ईस्टर्न पार्ट में आते हैं, लोकेशन याद रखना, ठीक है। ये देखो, ये होता है ईस्ट, ये होता है वेस्ट, ये होता है नॉर्थ, ये होता है साउथ, तो बिल्कुल बेसिक से आपको बता रही हूँ, ओके। बढ़ते हैं आगे। अच्छा, यहाँ पे, अ, ओडिशा और मारियोपोल ये दो मेजर पोर्ट सिटीज हैं यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, और कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज के नाम देख लो क्योंकि पूछा बिल्कुल जा सकता है। क्वेश्चन कई बार UPSC में आया है कि यहाँ पे दे दिया आपको कंट्री का नाम और यहाँ पे दे दिया सिटी या रीजन का नाम। जैसे पहले एक क्वेश्चन आ चुका है कि कैटलोनिया कहाँ से रिलेटेड है, तो स्पेन से रिलेटेड है। इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। ताइवान कहाँ से है, चाइना से रिलेटेड है, ऐसा, ठीक है। तो वैसे ही डोनेस्क, अ, जो है, लुहांस्क रीजन जो है, ये आपसे पूछा जा सकता है। ये पूरा रीजन जो है ना, इसको डोनबास रीजन कहते हैं। देखो डोनेस्क और लुहांस्क दो सिटीज हैं, ये पूरा जो रीजन है इसको बोलते हैं डोनबास रीजन, ठीक है। जैसे प्रोविंसेस होते हैं ना, वैसे ही समझ लो, डोनबास प्रोविंस जैसे ये है। इसके अलावा यहाँ पे देखो ये कीव देख चुके हैं, ये कीव रिस-, अ, रिजर्वायर हम देख चुके हैं। यहाँ पे ये है नी, नीपर रिवर। नीपर रिवर के बाद यहाँ पे देखो ये है खारकीव, बड़ा इंपॉर्टेंट लोकेशन है। इसके साथ में ये है ओडिशा, ये है सेवस्तापोल, जिसकी मैं बात कर रही थी ना कि क्रीमिया को क्यों अटैक किया, क्रीमिया के ऊपर Russia ने क्यों क्रीमिया को एनेक्स कर लिया, उसका मेजर कारण था सेवस्तापोल। सेवस्तापोल एक ऐसा पोर्ट है जो Black sea से डायरेक्टली कनेक्ट होता है, काफी अंदर तक कनेक्ट होता है, और अगर विंटर्स आते हैं तो बाकी सब कुछ फ्रीज हो जाता था, लेकिन ये सेवस्तापोल फिर भी चलता रहता था। इसीलिए Russia चाहता था सेवस्तापोल के ऊपर अपना पकड़ होना, तो इसीलिए क्रीमिया को एनेक्स कर लिया। तो सेवस्तापोल एक है। उसके अलावा कर्च हमने देखा ना, सी ऑफ अजोव को जो अलग करता है Black sea से। इसके साथ में यहाँ पे देखो तो ज़ेपोरिजिया, ये एक न्यूक्लियर प्लांट है, ठीक है, न्यूक्लियर प्लांट है, अ, यहाँ का, अ, Ukraine का। तो यूरोप का भी one of the biggest nuclear plant है ज़ेपोरिजिया, जहाँ पे यू-, अ, Russia ने भर भर के बमबारी करी है, ठीक है। इसके साथ में डोनेट्स एक और रिवर है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे एक और, अ, रीजन आता है जिसका नाम है खरसन, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है अगर आपसे पूछ लिया जाए तो। इसके साथ आप देखो ये पॉइंट है बहुत बढ़िया, चर्नोबिल, ठीक है। चर्नोबिल जो है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसीलिए हो जाता है क्योंकि 1986 के आसपास यहाँ पे एक बहुत बड़ा न्यूक्लियर एक्सीडेंट हुआ था, बहुत सारी न्यूक्लियर रेडिएशन यहाँ से रिलीज हुई थी, जिसके कारण यहाँ वाली सिटी जो है ना ये पूरी की पूरी अबैंडन्ड है, यहाँ कोई नहीं रहता। इनफैक्ट रहने की बात छोड़ो, इसके आसपास का जो फॉरेस्ट है ना, उस फॉरेस्ट का नाम भी रेड फॉरेस्ट कर दिया गया है। ये रेड फॉरेस्ट क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो फूल पत्ते हैं, जो भी यहाँ पे, अ, वेजिटेशन है, वो रेड कलर की हो गई है because of excessive absorption of radioactive, uh, रेडिएशन। ओके, तो इसके कारण यहाँ पे रेड फॉरेस्ट इसका नाम रख दिया गया है। इसके साथ में देखो कुछ और रिवर्स हैं, नीस्टर है एक रिवर, ठीक है, इसके अलावा ये सदन बू है, ठीक है, ये सारी इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं। यहाँ पे एक और लोकेशन है ट्रांसनिस्ट्रिया, ठीक है, ट्रांसनिस्ट्रिया एक इंपॉर्टेंट लोकेशन है, मालदोवा से कुछ कुछ मिलता है, ठीक है। अच्छा, अब देखो यहाँ पे कौन कौन सी लोकेशन हमने देख ली, एक बार इसका रिवाइज कर लेते हैं। तो हमने देखा खारकीव के बारे में, कीव के बारे में, नीपर के बारे में, साथ में हमने देखा लुहांस्क, डोनबास और डोनेस्क को, ज़ेपोर्जिया को हमने देखा, इसके साथ खेरसोन को देखा, मारियोपोल हम अभी देखकर आए थे, इसके साथ ओडेसा एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है, पोर्ट सिटी है, ट्रांसनिस्ट्रिया देखा, सेवेस्टापोल देखा, नीस्टर रिवर और सुदन बू देखा, ठीक है, ये सारे इंपॉर्टेंट लोकेशन है। अच्छा, एक और रिवर है यहाँ पे सेम, ठीक है, अगर चाहो इसको याद रखना। ओके, बढ़ते हैं आगे। Ukraine के ही आस में, पास में एक आइलैंड है जिसका नाम है स्नेक आइलैंड। ये स्नेक आइलैंड भी अभी Russia Ukraine वॉर के दौरान बहुत न्यूज में रहा, क्योंकि यहाँ पे Russia, रशियन मिलिट्री यहाँ से अटैक करना चाह रही थी Ukraine को, लेकिन Ukraine की आर्मी ने बड़ा अच्छे से इसको जवाब दिया, Russia की आर्मी को, Russia के मिलिट्री फोर्सेस को बड़े अच्छे से जवाब दिया स्नेक आइलैंड के ऊपर। तो ये स्नेक आइलैंड कहाँ पड़ता है जरा देखो, ये है Ukraine, ऊपर देखो ये दिख रहा है Ukraine, यहाँ पे ओडिशा, ये एक पोर्ट सिटी हमने देखा, इसी के पास में Black sea के अंदर यहाँ पड़ता है स्नेक आइलैंड। ओके, ये जो स्नेक आइलैंड है इसको देखो आप यहाँ पे, ये देख रहे हो बड़ा मैप, उसमें आप देख सकते हो क्रीमिया के वेस्ट में पड़ता है और ओडेसा के साउथ में पड़ता है, सेवस्तापोल के वेस्ट में देख रहे हो। ओके, तो ये स्नेक आइलैंड को ज़मीनी आइलैंड या सरपेंट आइलैंड भी कहते हैं। ये जो आइलैंड है 35 किलोमीटर दूर है Black sea से, और ये जो है डेन्यूब रिवर का माउथ बनाता है। यहाँ पे डेन्यूब रिवर गिरती है ना Black sea में, तो यहाँ पे माउथ बनता है डेन्यूब रिवर का, वहीं पे स्नेक आइलैंड पड़ता है। ओडेसा के पोर्ट से बहुत पास में है। ओडेसा जो है ये Black sea का एक पोर्ट है, सबसे बड़ा, Ukraine का सबसे बड़ा पोर्ट है, जो कि बेसिकली फूड वेयर हाउसेज वगैरह के लिए खल-, अ, माना जाता है। यहाँ से ही सारी फूड वाली जो प्रोडक्ट्स हैं वो Ukraine में एंटर कर रही थी। तो Russia ने क्या किया था ना, इसको पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया, जैसे कि फूड सप्लाई Ukraine तक ना पहुंच सके, तो इसलिए बहुत न्यूज़ में था ये ओडेसा। ओके, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा जो लोकेशन है that is going to be Russia. Russia जो है वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट कंट्री है, वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट। और देख रहे हो इसका आप एलिवेशन, अगर इसका आप लोकेशन देख रहे हो ना तो ये ऐसी दिख रही है। क्यों? क्योंकि ऑलमोस्ट काफी बड़ा एरिया ये कवर करती है, ठीक है। अगर आपको थोड़ा दिखाती हूँ, ये देखो जरा, ये है हमारा प्यारा भारत, और प्यारे भारत के जस्ट ऊपर यहाँ पे दिख रही है Russia, Russia की कंट्री। और ये देख रहे हो कितनी बड़ी कंट्री है भाई, इतनी बड़ी कंट्री, इतनी बड़ी कंट्री है कि इसको बोलते हैं ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री, ठीक है। ट्रांस कॉन्टिनेंटल यानी कि दो कॉन्टिनेंट्स, दो कॉन्टिनेंट्स को कवर करते हुए ये कंट्री है। मतलब एक तो यूरोप को आधा कवर कर रही है और एक तो एशिया को आधा कवर कर रही है, ठीक है। और Russia और Ukraine के बीच में, सॉरी Russia और Ukraine नहीं, Russia के ही बीचों बीच आती है यूराल माउंटेन रेंजेस। और ये यूराल माउंटेन रेंजेस ही, जैसे मान लो ये Russia है, यहाँ पे आती है यूराल माउंटेन रेंजेस, तो ये यूराल माउंटेन रेंजेस ही हैं जिसके कारण Russia डिवाइड होता है। ये जो है वेस्टर्न Russia, ये जाता है यूरोप का पार्ट बनाने, और यहाँ वाला जो है ईस्ट रशिया वो बनाता है एशिया का पार्ट, ठीक है। तो इसीलिए इसको कहते हैं ट्रांसकॉन्टिनेंटल एक कंट्री है ये, ओके। अच्छा, इसमें लगभग 11 टाइम जोन्स हैं और 16 सॉवरेन कंट्रीज से ये बॉर्डर बनाती है, 16 नेशन से बॉर्डर बनाती है। यहाँ पे हम एक देखेंगे लेक बैकाल, जो वर्ल्ड का deepest, purest, oldest and fresh water lake है, ठीक है। इसके अलावा लाडोगा और ओनेगा आइलैंड्स भी हैं। वोल्गा रिवर देखने को मिलेगी यहाँ पे हमको, जो यूरोप की लॉन्गेस्ट रिवर है। इसके अलावा ऑब, येनीसी, लेना, अमुर, ये सब भी रिवर्स यहाँ पे हमको देखने को मिलेगी। जरा देखते हैं इसको इन डेप्थ। लेकिन देखो जरा इंडिया के एकदम नॉर्थ में आप जाओगे तो ये दिखेगा, इस साइड आता है रशिया के पैसिफिक ओशन और इस साइड आप देखोगे तो अटलांटिक ओशन आता है, लेकिन सीधे रशिया अटलांटिक ओशन तक नहीं पहुंचता, ठीक है। छोटी छोटी सीज से होते हुए अगर चाहे तो पहुंच सकता है, ओके। ऊपर आता है आर्कटिक ओशन, आर्कटिक ओशन से सीधा संबंध है रशिया का, ठीक है। तो जरा देखते हैं इसको, ठीक है। ये देखो, ये है रशिया, ओके। ये रशिया के आधा पार्ट जो है ये एशिया में आता है, आधा यूरोप में आता है, बता चुकी हूँ। ये देख रहे हो बीच में यूराल माउंटेन है जो इसको डिवाइड करती है यूरोपियन और एशियन रशिया के बीच में, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये है मॉस्को। क्वेश्चन आ सकता है मॉस्को कौन से रशिया में आता है, यूरोप वाले कि एशिया वाले? तो समझ रहे हो ना, यूरोप वाले रशिया में आता है मॉस्को, ठीक है। यहाँ से आर्कटिक सर्कल भी गुजरता है। यहाँ पे एक रीजन है जिसको कहते हैं साइबेरिया रीजन, ओके। इसके अलावा यहाँ पे देखो इंपॉर्टेंट लोकेशंस कौन कौन सी है। एक है सेंट पीटर्सबर्ग, इस लोकेशन को याद रखना क्योंकि आने वाले लोकेशन में हम बात करेंगे नॉर्ड स्ट्रीम की, वो यहीं से शुरू होगी, सेंट पीटर्सबर्ग से ही शुरू होगी। यहाँ पे देख रहे हो सेंट पीटर्सबर्ग से निकलते ही आ जाती है बाल्टिक सी। बहुत छोटा सा हमको पासेज मिलता है रशिया से बाल्टिक सी की तरफ, लेकिन आते हैं, ठीक है। रशिया जुड़ता है बाल्टिक सी से भी, और बाल्टिक सी से होते होते नॉर्थ सी की तरफ जा सकते हो, नॉर्थ सी से होते होते अटलांटिक ओशन की तरफ जा सकते हो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक तो सेंट पीटर्सबर्ग हमने देखा, उसके अलावा अब देखो यहाँ पे देखते हैं हम कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स। एक है ओब रिवर, ओब रिवर देख रहे हो, फिर है ये यनीसी रिवर। ये इसके अलावा यहाँ पे देख रहे हो ये वोल्गा रिवर सबसे बड़ी, सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है पूरे यूरोप की। वोल्गा रिवर जाके गिरती है कहाँ पे? कैस्पियन सी में, Black sea में नहीं, कैस्पियन सी में, याद रखना। यहाँ से हमने देखी थी नीपर और नीस्टर, ये जाके गिर रही थी Black sea में, लेकिन वोल्गा रिवर जाके गिर रही है कैस्पियन सी में, ओके। इसके साथ में यहाँ पे देख रहे हो ये लेना रिवर भी है, ओके, ये लेना रिवर यहाँ से निकल रही है और जाके गिर रही है, ओके। इसके साथ में यहाँ देखो जरा, देखना, ध्यान देना कि ये है sea of Okhotsk. Sea of Okhotsk के पास में ये आइलैंड है जिसको कहते हैं सखालिन आइलैंड, और यहाँ पे एक आइलैंड है, ये पूरा पेनिनसुला दिख रहा है, ये पेनिनसुला को हम कहते हैं Kamchatka peninsula. Kamchatka peninsula, Sakhalin island और सी ऑफ ओखोटस्क, ठीक है। इसके अलावा देखो भाई यहाँ पे एक अमूर रिवर भी दिख रही है, ओके, अच्छा इसके साथ में ये देख रहे हो कुरील आइलैंड ग्रुप, इनकी भी बात करेंगे अभी आने वाले टाइम में, कुरील आइलैंड्स की। तो ये कुरील आइलैंड्स जो है ये बेसिकली डिस्प्यूटेड टेरिटरी है बिटवीन रशिया एंड जापान, तो इसकी बात करूंगी मैं आगे, okay, don't worry about that, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमने क्या क्या देखा, यहाँ पे हमने देखा सेंट पीटर्सबर्ग, मॉस्को को, यूराल माउंटेन्स को, वोल्गो को, वोल्गो रिवर को, ऑब रिवर, येनिसी, लेना रिवर और आर्कटिक सर्कल को। ऊपर की तरह लोकेशंस देख लेते हैं तो यहाँ आती है व्हाइट सी, ओवरऑल आप देखोगे तो ये बड़ी बैरेंट सी है, फिर कारा सी है, लापतेव सी, ईस्टर्न साइबेरिया और चुकची सी। पूछ सकते हैं आपको कि भाई वेस्ट टू ईस्ट जमाओ, तो जमाना आना चाहिए। व्हाइट सी सबसे पहले, फिर कारा सी, फिर लापतेव, फिर ईस्ट साइबेरियन और फिर चुकची सी लानी चाहिए। यहाँ पे ऊपर देख रहे हो रैंगलर आइलैंड, ये भी रशिया का ही है। ओके, तो ये हो गई हमारे मेजर लोकेशंस। इसके अलावा ये रहा लेक बैकाल, जिसकी मैं बात करी थी ना, जो सबसे बड़ा और सबसे प्योरेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। ओके, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट लोकेशन पे। अब देखो ये रशिया को ही देख रहे हैं, लेकिन ये रशिया का एक थोड़ा डीपर मैप में लेकर आई हूँ। मॉस्को ये दिख रहा है, ये दिख रहा है सेंट पीटर्सबर्ग, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ से जर्मनी ले जाना चाहती हूँ। क्यों? क्योंकि कई सारी ये कंट्रीज हैं यहाँ पे वेस्ट यूरोप में जो अभी भी रशिया के ऊपर डिपेंड करती हैं फॉर गैस, ठीक है, नेचुरल गैस। और अब ये कैसे ले, तो ये डायरेक्टली तो कनेक्टेड नहीं है ना, लेकिन ये इनडायरेक्टली कनेक्टेड है सी के थ्रू, ठीक है। सी के थ्रू आप देखोगे जर्मनी से आप रशिया पहुंच सकते हो इस रास्ते से, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे एक छोटी सी लोकेशन दिख रही है, ये कलिनिनग्राद। ये कलिनिनग्राद किसका पार्ट है? ये देखो कहीं से भी रशिया से डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं है, लेकिन ये कलिनिनग्राद रशिया का पार्ट है, याद रखना है ना। तो कलिनिनग्राद सीधे बाल्टिक सी से कनेक्ट होता है। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि जर्मनी कैसे नेचुरल गैस को इंपोर्ट करता है रशिया से फ्रॉम द सेंट पीटर्सबर्ग, और यहाँ पे गल्फ ऑफ फिनलैंड आती है। ये गल्फ ऑफ फिनलैंड से होते हुए रशिया जो है बाल्टिक सी तक पहुंचता है और बाल्टिक सी से होते होते यहाँ पे फिर नॉर्थ सी तक जा सकता है। यहाँ पे दो स्ट्रेट्स हैं, एक स्ट्रेट है ये स्कारगेरक स्ट्रेट, बहुत ज्यादा जरूरी, बहुत ज्यादा जरूरी स्ट्रेट है ये स्कारगेरक स्ट्रेट, ठीक है। ये भी बहुत न्यूज में थी स्कारगेरक, क्योंकि यहाँ पे ये कहा जा रहा था कि यूएस और जो नाटो कंट्रीज हैं उनका कंट्रोल है स्कारगेरक स्ट्रेट के ऊपर, तो इसीलिए जो रशिया है वो सीधे नॉर्थ सी तक भी नहीं पहुंच सकता, क्योंकि पहुंचने ही नहीं देंगी ये कंट्रीज। ओके, लेकिन अभी मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ कि जर्मनी और रशिया के बीच का जो लोकेशन है वो आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। इस मैप से आप बाकी सीज को भी एक बार ट्रेस आउट कर सकते हो, मैं अभी नहीं बताऊंगी नहीं तो ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। ओके, तो देखो अब यहाँ पे नॉर्ड स्ट्रीम की बात कर रहे हैं। नॉर्ड स्ट्रीम जो है ये न्यूज में क्यों था? क्योंकि इसी स्ट्रीम, इसी पाइपलाइन, ये बेसिकली नॉर्ड स्ट्रीम है क्या, एक पाइपलाइन है, under water under sea pipeline है ये, जो बाल्टिक सी से होते हुए जाती है, शुरू होती है रशिया से और खत्म होती है जर्मनी पे। ओके, तो रशिया इस पाइपलाइन के थ्रू, अंडर सी पाइपलाइन के थ्रू जो बाल्टिक सी के अंतर से होती हुई जा रही है, इसके थ्रू नेचुरल गैस पहुंचाता था जर्मनी और वेस्टर्न जो यूरोपियन कंट्रीज है उन तक। तो बेसिकली ये जो दो, आपको दो लाइंस दिख रही है ना, ये नॉर्ड स्ट्रीम वन और नॉर्ड स्ट्रीम टू है। नॉर्ड स्ट्रीम वन जो है ये शुरू होती है विबॉर्ग से, जो सेंट पीटर्सबर्ग के पास में ही पड़ता है, और खत्म होती है ग्रीफ्सवाल्ड पे। और दूसरी है उस्तलुगा, यहाँ से शुरू होती है और खत्म होती है अगेन ग्रीफ्सवाल्ड पे, ठीक है, जो कि जर्मनी में है।
अब देखो न्यूज़ में एक तो इसीलिए थी क्योंकि Russia Ukraine वॉर हो रहा था और बार बार ये जर्मनी वाले Russia को धमकी दे रहे थे कि तुमने अगर Ukraine के ऊपर वॉर किया, Ukraine को ज़्यादा परेशान किया तो नॉर्ड स्ट्रीम बंद कर देंगे, ठीक है। नॉर्ड स्ट्रीम टू तो चालू नहीं होने दी हमने, नॉर्ड स्ट्रीम वन भी बंद कर देंगे। और Russia बार बार जर्मनी को चमका रहा था कि जो कर सकते हो कर लो, क्योंकि Russia को भी पता है कि जर्मनी के पास और कोई ऑप्शन नहीं है नेचुरल गैस को इम्पोर्ट करने के लिए अदर देन Russia, तो इसीलिए Russia भी चमका रहा है, जर्मनी भी चमका रहा है। दूसरा रीजन ये भी था कि यहाँ पे जो नॉर्ड स्ट्रीम वन है ना, ये नॉर्ड स्ट्रीम वन, इसमें कई सारे लीकेजेस देखने को मिले, ठीक है, कई सारे लीकेजेस देखने को मिले इस दौरान, इस टाइम के दौरान, और इसीलिए भी ये न्यूज़ में थी, ठीक है। यहाँ पे देख लो ये बॉन होम, ये बॉन होम एक आइलैंड है, इसके आसपास जो छोटी छोटी जगह है ना वहां पे ये गैस लीक्स हमने देखे थे, ठीक है। तो Nord Stream basically longest subsea pipeline है जो एक्सपोर्ट गैस पाइपलाइन है, बाल्टिक सी के अंदर से होते हुए जाती है। इसमें एक है नॉर्ड स्ट्रीम वन जो पहली पाइपलाइन थी जो दो हज़ार ग्यारह में बनी, ये बनी व्योबगॉग लेनिनग्राड से, Russia से लिबुन लबमिन ग्रीफ्सफील्ड तक आती हुई जर्मनी तक। दूसरी नॉर्ड स्ट्रीम टू बनाई गई थी जो उस्तलुगा से आएगी ग्रीफ्सवाल्ड तक, लेकिन ये नॉर्ड स्ट्रीम टू कभी शुरू ही नहीं हो पाई क्योंकि बीच में आ गया Russia Ukraine वॉर, ठीक है। तो यहाँ पे जर्मनी के ऊपर बार बार प्रेशर बन रहा था ना कि भाई आप कैसे इनसे इंपोर्ट कर रहे हो, इनकी पूरी इकोनॉमी तो आपके चक्कर में ही चल रही है, Russia की पूरी इकोनॉमी, आप इनसे इतना गैस ले रहे हो, तो इसीलिए जर्मनी को प्रेशर में आके नॉर्ड स्ट्रीम टू को स्टॉल करना पड़ा, चालू ही नहीं हुई नॉर्ड स्ट्रीम टू, ओके। तो इसीलिए ये न्यूज़ में थी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी लोकेशन ज़रा देखो, ये बाल्टिक सी से होते हुए गुजरती है। आसपास बाल्टिक सी के कौन कौन सी कंट्रीज हैं, एक साइड पे है फिनलैंड, दूसरी साइड पे है स्वीडन, इसके यहाँ पे देखो तो जर्मनी है, पोलैंड है, ये वाला पार्ट है Russia का जिसका मैंने बताया ना आपको, कलिंगराद इसको कहते हैं, ठीक है, कलिंगराद। और ये वाला जो पोर्शन है जहाँ से नॉर्ड स्ट्रीम शुरू होती है उसको कहते हैं लेनिनग्राद, ओके। तो दोनों का नाम एक जैसा है, याद रखना। फिर है लिथुआनिया, लातविया और एस्टोनिया, ओके। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट हमारा जो लोकेशन है वो है ईगन सी। ईगन सी कहाँ पे पड़ती है, तो देखो यहाँ पे हमारा आएगा प्यारा भारत, और प्यारे भारत से आप थोड़ा सा वेस्ट में आओगे तो ये आती है मेडिटेरेनियन सी, ठीक है। यहाँ थे ना अभी हम जर्मनी में, यहाँ जर्मनी में थे हम, जर्मनी से आप नीचे आओगे तो मेडिटेरेनियन सी आएगी। मेडिटेरेनियन सी के यहाँ पे ही आता है ग्रीस। ग्रीस के पास में ये जो छोटी सी सी आती है ना, जो मेडिटेरेनियन सी का ही एक्सटेंशन है, इसको कहते हैं हम Aegean sea, okay, Aegean sea कहते हैं इसको। तो एगन सी की बात कर लेते हैं। एगन सी की बात करें, लेकिन क्यों न्यूज़ में था भाई, न्यूज़ का क्या आ, बात हो गई। तो बेसिकली इस एगन सी में कई सारे आइलैंड्स हैं और इन आइलैंड्स के ऊपर झड़प चलती रहती है दो कंट्रीज के बीच में। ये दो कंट्रीज हैं ग्रीस और टर्की। देख रहे हो ना, एक साइड पे आएगी इसके ग्रीस और दूसरी साइड पे आएगी टर्की, ठीक है। ये दो कंट्रीज के बीच में झड़प चलती रहती है। टर्की ने बार बार ग्रीस को ये वार्निंग दी कि टर्की बेसिकली ग्रीस को बोलता है कि देखो आइलैंड तो तुमने रख लिए, लेकिन इस पे मिलिट्री मत लाओ, क्योंकि मिलिट्री लाओगे तो हमको बुरा लगेगा, ठीक है। तो बेसिकली ग्रीस एंड टर्की के बीच में झड़प जो चल रही थी आइलैंड्स की, लेकिन एक्चुअल में ऑपरेशनल कंट्रोल इनका ग्रीस के पास है। अब टर्की बार बार वार्निंग देता रहता है कि ग्रीस तुम ऐसा मत करो, तुम यहाँ पे मिलिट्री मत लाओ, नहीं तो हम ऐसा कर देंगे, हम वैसा कर देंगे, एक दिन में वॉर कर देंगे और ये सब चीज़ें, इसीलिए ये न्यूज़ में था। तो ग्रीस एंड टर्की के बीच में एक पैराडॉक्स देखो, ग्रीस एंड टर्की वैसे तो बड़े अच्छे दोस्त बनते हैं, फ्रेंड्स बनते हैं अंडर नेटो। नेटो क्या है इसकी बात मैं करूंगी अगले लेक्चर में, ठीक है, उसके उसको भी लेकर आएंगे, नेटो का पूरा लोकेशन देखेंगे, mapping देखेंगे। तो नेटो बेसिकली यूएस बेस्ड एक अलाई ग्रुप आप समझ सकते हो, ठीक है। तो ये नेटो अलाइज में ग्रीस और टर्की वैसे तो अलाई बनते हैं, लेकिन ये नेबरिंग कंट्रीज हैं और नेबरिंग कंट्रीज की हिस्ट्री रही है कि कुछ ना कुछ तो डिस्प्यूट होगा। तो वैसे ही डिस्प्यूट है इन ईगन सी के आइलैंड्स के ऊपर, मेडिटेरेनियन सी पे जो बॉर्डर्स हैं उसको लेकर यहाँ पे डिस्प्यूट है। और ग्रीस जो है वो बार बार ये कह रहा है कि देखो भाई हमने कोई एग्रीमेंट नहीं छोड़ा है, हमने कोई एग्रीमेंट नहीं तोड़ा है, टर्की ने ही उसको गलत इंटरप्रेट किया है। तो टर्की जो बार बार ये कह रहा है कि अगर ग्रीस इसके ऊपर मिलिट्राइजेशन करेगा तो तुम एग्रीमेंट छोड़ रहे हो, तोड़ रहे हो। ग्रीस ने बोला हम कोई एग्रीमेंट नहीं तोड़ रहे, हम तो सब सही कर रहे हैं। तो बेसिकली ग्रीस एंड टर्की की जो लड़ाई है एगन सी के आइलैंड्स को लेकर वो न्यूज में थी, इसीलिए एगन आइलैंड्स न्यूज में आ जाते हैं। एगन सी की लोकेशन जरा देखो, ये है ग्रीस और ये है टर्की, इन दोनों के जस्ट बीचों बीच पड़ती है ये Aegean Sea. Basically it is the extension of this Mediterranean Sea. अब मेडिटेरेनियन सी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेडिटेरेनियन सी को पूरा हम होलिस्टिकली देखेंगे अगले लेक्चर में, ठीक है। अभी के लिए समझो कि मेडिटेरेनियन सी जो है उसका एक्सटेंशन है ईगन सी, ऐसा ही एक एक्सटेंशन आयोनियन सी भी है। अब देखो ये जो ईगन सी है इसके एक साइड में ग्रीस, एक साइड पर टर्की है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जरा समझना, ईगन सी के आसपास कई सारे आइलैंड है, स्पोरेडस आइलैंड है, नॉर्थ ईस्ट ईगन आइलैंड है, इसके अलावा आर्गोसेरोनिक आइलैंड है, साइक्लेड्स है, डोडेकैनीज आइलैंड है और ये सारे आइलैंड्स है, है ना। अच्छा, इसके साथ में नीचे आता है क्रीट। ये क्रीट आइलैंड जो है इससे इसकी नॉर्थ सदर्न बाउंड्री बनती है ईगन आइलैंड, ईगन सीज की। और इसके अलावा कई सारे छोटे छोटे आइलैंड है जैसे रोड्स है, ठीक है, रोड्स के अलावा ये डोडेकैनीज आइलैंड है, ठीक है। तो कई सारे आइलैंड ग्रुप्स जो है बीच में पड़ते हैं। अच्छा, अभी हमने देखा था ना कि सी ऑफ मरमरा थी बीच में, है ना, Black sea से सी ऑफ मरमरा आती है, सी ऑफ मरमरा से एगन सी आती है, और ये सी ऑफ मरमरा और एगन सी के बीच में एक स्ट्रेट आती है जिसको हम कहते हैं डेंड्रेनल स्ट्रेट, ओके। तो इन सब चीजों को आपको एटलस में लोकेट करते हुए चलना है। एगन आइलैंड जो है ये एगन सी में आते हैं और एगन सी ग्रीस और टर्की से घिरी हुई है। नीचे आता है क्रेट आइलैंड, उसके अलावा रोडेज आता है, कासोस आता है, ये सारे आइलैंड हैं। और मेजॉरिटी ऑफ द आइलैंड्स जो है वो एगन आइलैंड के जो मेजॉरिटी ऑफ द आइलैंड है वो ग्रीस से बिलोंग करते हैं। कुछ कुछ आइलैंड हैं जो टर्की के अंतर्गत आते हैं, ओके। बढ़ते हैं आगे और बात कर लेते हैं हमारे प्यारे क्यूट लाडले पड़ोसी चाइना की, जो कि इतनी एक्सपांशनिस्ट पॉलिसीज रखता है कि हर हर किसी को बेसिकली चमकाने की कोशिश करता है एक्सपांशनिस्ट पॉलिसीज में। और इसी तरह की एक कोशिश हो रही है South China sea में। तो देखो ये है हमारा प्यारा भारत, और प्यारे भारत से आप चाइना की तरफ जाते हो तो चाइना के ईस्ट में आपको ये South China sea देखने को मिलती है। South China sea के आसपास वियतनाम पड़ता है, इसके अलावा मलेशिया आता है, सिंगापुर आता है, यहाँ पे आप देख रहे हो इंडोनेशिया आता है, फिलीपींस आता है, ब्रूनेई आता है, ताइवान आता है, ये सारी कंट्रीज आती हैं, ठीक है। लेकिन चाइना बोलता है कि ये South China sea के आसपास कोई भी हो मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैंने ये नौ डंडी खींच दी, नाइन डैश लाइन बना दी और कह दिया कि South China sea मेरी कंट्री, मेरी टेरिटरी है, मेरा पानी है, ठीक है। तो इन्होंने ऐसा कह दिया और चाहते हैं ये कि हम मान लें, दुनिया मान ले, ठीक है। इनफैक्ट इनके against international court of justice ने ये भी फरमान निकाला कि भाई चाइना आप ऐसा नहीं कर सकते। तो चाइना कह रहा है कि हमने पूछा आपसे, चाइना हम कह रहा है हमने आपसे पूछा ही नहीं है, हम आपकी बात मानेंगे ही नहीं। तो बेसिकली इस तरह के काम है चाइना के। तो देखो जरा लोकेशन देखते हैं, ये है South China sea, ठीक है। देखते हैं कौन कौन से इसके पास आसपास कंट्रीज हैं। तो चाइना है एक तो, फिर यहाँ पे देखो वियतनाम है। याद रखना कि लाओस जो है ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, लाओस का कनेक्शन नहीं है South China sea के साथ, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। इसके साथ यहाँ देख रहे हो थोड़ा सा कंबोडिया भी है, फिर उसके अलावा ये मलेशिया आता है, थाईलैंड आता है, यहाँ पे देखो ये इंडोनेशिया है, उसके साथ यहाँ पे फिलीपींस है और ऊपर ताइवान है। ये सारी कंट्रीज हैं। तो ये सब कहते हैं कि भाई थोड़ा थोड़ा हमारा सब है ना, हमारा सबका लोकेशन है ये, हमारी सबके एरिया में आ रहा है ये पानी, तो थोड़ा थोड़ा सबका हक हुआ, आइलैंड्स के ऊपर थोड़ा थोड़ा सबका हक हुआ। लेकिन चाइना बोलता है नहीं, ऐसा कैसे, मैं बैठा हूँ तो तुम बिना टेंशन के कैसे रह सकते हो। तो इसीलिए ये South China sea बहुत ज़्यादा डिस्प्यूटेड है और कंट्रोवर्शियल प्लेस है, लोकेशन है। तो South China Sea western Pacific Ocean की एक आर्म है जो साउथ ईस्ट एशिया में पड़ती है। यहाँ पे एक ताइवान स्ट्रेट देख रहे हो, ये है ताइवान, और ये जो बीच में स्ट्रेट दिख रहा है ना, ये है ताइवान स्ट्रेट। यहाँ पे देखोगे आप, यहाँ पे आता है ईस्ट चाइना सी, ठीक है, ईस्ट चाइना सी आएगा यहाँ पे। ईस्ट चाइना सी को अलग करता है South China sea से या जोड़ता है लूजोन स्ट्रेट, ठीक है, लूजोन स्ट्रेट, जो कि लूजोन एक लोकेशन भी है फिलीपींस में, ठीक है। इसके अलावा मैं बता चुकी हूँ कौन कौन सी लोकेशन इसके आसपास आती है। और बीजिंग जो है, चाइना जो है, बार बार बोलता है कि भाई मेरा ही टेरिटोरियल क्लेम यहाँ पे है। अब देखो जरा आराम से देखते हैं, यहाँ पे एक आता है गल्फ ऑफ थाईलैंड, ऊपर आता है यहाँ पे ये देख रहे हो गल्फ ऑफ टोंकिन है, ठीक है। इसके अलावा ये एक आइलैंड ग्रुप ये है, एक आइलैंड ग्रुप ये है, तो कई सारे आइलैंड ग्रुप्स हैं, मैं आपको जरा जूम करके दिखाती हूँ। तो देखो ये है हमारा चाइना, ठीक है, चाइना के अलावा ये है वियतनाम, फिर मलेशिया, फिर फिलीपींस, ताइवान, ये सारी कंट्रीज हैं, है ना। तो आप देखोगे यहाँ पे तीन आइलैंड ग्रुप्स के ऊपर मेजरली डिस्प्यूट है। पहला है पारासल आइलैंड, दूसरा है स्कारबोरा शोल और तीसरा है स्पार्टली आइलैंड्स। तो इनकी लोकेशन जरा याद रखना, सबसे नॉर्दर्न मोस्ट परासल है, फिर स्कारबोरो आता है और फिर आता है स्पार्टली, ओके। अच्छा, इसके अलावा चाइना जो है वो क्लेम करता है कि सारे आइलैंड्स मेरे हैं क्योंकि यह रिसोर्स रिच आइलैंड है, तो इनका क्लेम है कि सारे आइलैंड्स मेरे हैं। लेकिन देखो परासल आइलैंड्स के ऊपर क्लेम है चाइना, ताइवान और वियतनाम तीनों का। चाइना यहाँ से क्लेम करता है, ताइवान यहाँ से और वियतनाम यहाँ से। स्पार्टली आइलैंड्स जो हैं ये वाले, इसके ऊपर क्लेम है चाइना का, ताइवान का, वियतनाम का, ब्रूनई का, फिलीपींस का, सभी का। और स्कारबोरो शॉल जो है उसके ऊपर फिलीपींस, चाइना और ताइवान का क्लेम है। क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि नॉर्थ टू साउथ जमाओ इन आइलैंड ग्रुप्स को, ओके। तो जरा याद रखना, लूजॉन स्ट्रेट के बारे में याद रखना, ताइवान के बारे में याद रखना और ताइवान स्ट्रेट के बारे में भी याद रखना। अच्छा, बात हो रही तो एक और बात बता देती हूँ। देखो ये जो दिख रहा है ना मलेशिया, मलेशिया और यहाँ दिख रहा है इंडोनेशिया, इसके बीच में ये जरा सा स्ट्रेट है, इसको कहते हैं स्ट्रेट ऑफ मलक्का, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक सिटी पड़ती है सिंगापुर की, ठीक है, और इसी स्ट्रेट के आसपास से इक्वेटर भी गुजरता है। ओके, तो ये याद रखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट ताइवान स्ट्रेट जरा फिर से देख लो, यह है ताइवान, यह है चाइना, और ताइवान स्ट्रेट आता है ये बीच में, ठीक है। ताइवान इसलिए भी न्यूज में था क्योंकि चाइना जो है बार बार अपनी one China policy, one China policy चिल्लाता रहता है। अभी बीच में क्या हुआ कि चाइना बोलता है कि ताइवान जो है हमारा पार्ट है, तो कोई भी कंट्री ताइवान के साथ अलग से डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं रखेगी। यही है बेसिकली चाइना की वन चाइना पॉलिसी, है ना। लेकिन यूएस, यूएस को करना है छेड़खानी, तो यूएस ने अपने स्पीकर नैन्सी पेलोसी जी को पहुंचा दिया ताइवान में, तो इससे चाइना बड़ा भड़क गया और चाइना ने फिर बैंड बजाना शुरू करी सबकी, मतलब बैंड तो क्या ही बजाएगा लेकिन सिंबॉलिक जेस्चर्स तो दिए ही थे, ठीक है। तो ताइवान स्ट्रेट जो है इसको फार्मोसा स्ट्रेट भी कहते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फार्मोसा स्ट्रेट कहते हैं। ताइवान और चाइना के बीच में स्ट्रेट है ये। ये स्ट्रेट जो है अभी South China sea का पार्ट है, ठीक है, और ये एंटायर स्ट्रेट एशिया के कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे आता है, मतलब एशिया की साइड पे है, एशियन कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे आता है। देखो लूजॉन स्ट्रेट की बात करते हैं ना, ये रहा लूजॉन स्ट्रेट, यहाँ पे आता है South China sea, यहाँ पे आता है ईस्ट चाइना सी, ये देख रहे हो, ओके। अच्छा, इसकी लोकेशन देख लो, जो हमारा चाइना है, चाइना में ये रहा हांगकांग और उसके नीचे ये रहा मकाऊ, यहाँ पे ऊपर ताइवान है और यहाँ पे हैनान। तो अगर पूछ लिया कि वेस्ट टू ईस्ट जमाओ इन आइलैंड्स को, हैनान, मकाऊ, हांगकांग, ताइवान, तो समझ गए ना कैसे जमाना है। ओके, बढ़ते हैं आगे। Kuril Islands के बारे में देख लो। Kuril Islands न्यूज में क्यों थे? क्योंकि Russia और जापान आपस में लड़ भिड़ रहे हैं कि Kuril Islands पे किसका हक है। जापान बोलता है कि ये कुरील कुरील कुछ नहीं है, इनको हम नॉर्दर्न टेरिटरीज बुलाते हैं। तो जापान के हिसाब से नॉर्दर्न टेरिटरीज इनका नाम है और Russia के हिसाब से ये इनको सदर्न Kuril Islands बुलाते हैं। है कहाँ भाई? तो देखो ये रहा जापान। जापान में चार आइलैंड ग्रुप्स हैं, चार आइलैंड हैं बेसिकली, होकाइदो, होन्शू, शिकोकू और क्यूशू, ये चार ग्रुप्स हैं आइलैंड्स के, ठीक है। इनसे मिलकर बनता है जापान, होकाइदो, होन्शू, शिकोकू, क्यूशू। और यहाँ पे देख रहे हो ये आइलैंड्स की एक चेन दिख रही है और ऊपर यहाँ पे कामचटका पेनिनसुला दिख रहा है Russia का, भी दिखाया था मैंने कामचटका पेनिनसुला, है ना। तो कामचटका पेनिनसुला Russia का और यहाँ नीचे है ये जापान का होकाइदो। इनके बीच में ये आइलैंड ग्रुप्स है कई सारे, इसके ऊपर पूरा डिस्प्यूट है कि किसके हैं। तो Kuril Islands के ऊपर जो डिस्प्यूट है सॉवरेनिटी का, उसके कारण ये न्यूज में था बहुत ज्यादा, ठीक है। और सदर्न कुरील आइलैंड में कई सारे आते हैं, एटोरोफू, कुनाशिरी, शिकोतन आइलैंड, हाबोमाई आइलैंड, ये सारे आइलैंड्स जो है मिलकर बनाते हैं Kuril आइलैंड, ठीक है। तो देखो जरा Kuril आइलैंड के आसपास क्या क्या है जरा। तो सी ऑफ ओखोत्स्क है, इसके पास में इस साइड पे आता है पैसिफिक ओशन, इस साइड पे आता है सी ऑफ ओखोत्स्क, ऊपर आता है कामचटका पेनिनसुला, नीचे आता है होकाइदो आइलैंड जापान का, और यहाँ पे आता है सखालिन आइलैंड Russia का, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑफ ओखोत्स्क है, उसके नीचे कौन सी सी है? सी ऑफ जापान है। उसके नीचे कौन सी सी है? येलो सी है। उसके नीचे ईस्ट चाइना सी, उसके नीचे South China sea, समझ रहे हो? तो ये आप नॉर्थ टू साउथ याद रखना सब चीजें, ठीक है। सी ऑफ ओखोटस्क है सबसे ऊपर, उसके बाद आती है हमारी सी ऑफ जापान, ठीक है, फिर आती है हमारी येलो सी, फिर आती है ईस्ट चाइना सी, फिर आती है South China Sea. Okay, this is very very important. बढ़ते हैं आगे, सी ऑफ ओखोटस्क को देख लो एक बार, तो ये है सी ऑफ ओखोटस्क, ठीक है, और यहाँ पे ये रहे कुरील आइलैंड्स, ठीक है। सी ऑफ ओखोटस्क जो है ये मार्जिनल सी है वेस्टर्न पैसिफिक ओशन की, मतलब देख रहे हो ना पैसिफिक ओशन से ऐसा सीधा कनेक्शन है यहाँ पे, बीच में कुरील आइलैंड है। तो ये जो है लोकेटेड है Russia के कामचटका पेनिनसुला के ईस्ट में, ये देख लो ये है कामचटका, इसके ईस्ट में जो है इसके वेस्ट में सी ऑफ ओखोटस्क है, सी ऑफ ओखोटस्क के ईस्ट में कामचटका है, इसके नीचे सी ऑफ ओखोटस्क के कुरील आइलैंड है, जापान आइलैंड है यहाँ पे होकाइदो, और इधर ये रहा सखालिन आइलैंड। ओके, तो ये ऊपर जो है ये साइबेरियन बेल्ट है Russia का, याद रखनी है ये चीज। और यहाँ पे जो सी ऑफ जापान है ना, ये देखो ये जो सी ऑफ जापान है, ये सी ऑफ जापान और सी ऑफ ओखोटस्क के बीच में जो स्ट्रेट आता है वो है ला पेराउस स्ट्रेट, ठीक है, ला पेराउस स्ट्रेट बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, चलिए ठीक है। अब ये कुरील आइलैंड्स की बात कर रहे थे, तो कुरील आइलैंड याद रखना कामचटका और होकाइदो के बीच में आते हैं, ऊपर सखालिन है, यहाँ पे कई सारे कुरील आइलैंड हैं जैसे शिकोतन है, हबोमाई है, कुनाशिर है, इटुरुप है, इटोरफुक भी कहते हैं इसको। तो ये Kuril island Japanese island Hokkaido से शुरू होकर कामचटका के बीच में ये जो पूरा बेल्ट है इसको कुरील कहते हैं। लगभग 56 माइनर आइलैंड हैं ये, और ये काफ़ी इनस्टेबल है। क्यों? क्योंकि एक तो ओशन बेल्ट में और ये वाला रीजन वैसे भी रिंग ऑफ फायर के अंतर्गत आता है, है ना, तो इसीलिए भी ये काफ़ी जियोलॉजिकली अनस्टेबल है। काफ़ी सारे अर्थक्वेक्स और लैंडस्लाइड्स वगैरह, टाइड्स वगैरह आपको यहाँ देखने को मिलती हैं, ठीक है। इसमें से लगभग हंड्रेड वॉल्केनोज इधर है, जिसमें से थर्टी फाइव जो है वो एक्टिव है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ही Russia ने इन्वेड किया था ना Ukraine के ऊपर, वैसे ही जापान को लगा कहीं हम पे भी इन्वेड ना कर दे, तो इसीलिए कुरील आइलैंड के ऊपर इन्होंने ज्यादा अपनी होल्ड बढ़ा दी। कुरील आइलैंड, कुरील आइलैंड चिल्लाने लग गए कि कहीं Ukraine के ऊपर जैसे Russia ने अटैक कर दिया वैसे ही हमारे कुरील आइलैंड के ऊपर Russia अटैक ना कर दे, तो पहले से ही इसको इलीगल ऑक्यूपेशन, इलीगल ऑक्यूपेशन कहना शुरू कर दिया, इसीलिए था ये न्यूज में, ठीक है। तो अच्छा, हमने इतना सब पढ़ लिया, अब आपकी बारी है, आप बताओ मुझे, ये क्वेश्चन आप लोगों को देकर जा रही हूँ और इस क्वेश्चन का आंसर मुझे चाहिए आपसे कमेंट सेक्शन में। बताना कि कौन सा पेयर सही है। ऐसा पेयर बताना है जिसमें सी और बॉर्डरिंग कंट्री इन दोनों का जो मैच है वो सही हो। ये सारे आपके ऑप्शन हैं, इनमें से मुझे सही ऑप्शन आप दोगे, बताओगे in the comment section, okay. और जो लोग भी हमारे कमेंट सेक्शन में सही रिप्लाई करेंगे वो होंगे हमारे स्टार परफॉर्मर्स, जो सीरियसली एक्चुअल में सीरियसली तैयारी कर रहे हैं UPSC की। So that was all. And अगर आप हमसे कनेक्ट करना चाहते हो तो इस, अ, यहाँ पे चैनल्स के थ्रू हमसे कनेक्ट कर सकते हो। Telegram चैनल है हमारा, जरूर जरूर से ज्वाइन करना, क्योंकि इसी पे हम लेक्चर्स की पीडीएफ और सारे क्विजेस, सारे अपडेट्स भेजते हैं। इसके अलावा अगर कोई भी आपको दुख दर्द दुविधा हो regarding UPSC, you can always connect with us via mail और वाया इंस्टाग्राम। और यहाँ पे ये हमारी Website है, इसको चेकआउट कर सकते हो। इस पे हमारा LAKSHYA PROGRAM अभी लॉन्च किया हुआ है जस्ट इन रुपीज़ 23। जिस तारीख को मैं ये नोट कर रही हूँ, जिस तारीख को मैं ये लेक्चर डिलीवर कर रही हूँ, उस तारीख को तो ये 23 रुपीज़ का ये आगे बढ़ सकता है, बिल्कुल चांसेस है। तो अगर आपने एनरोल नहीं किया जल्दी जल्दी एनरोल कर लो। और अगर एनरोल करने में कोई भी तकलीफ आती है कमेंट सेक्शन में आपको हमारा, हमारी टीम का एक नंबर मिल जाएगा, उस नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हो। Okay, so that was all. And if you want to clear UPSC in a sure shot manner, do not forget to subscribe to our channel and do like this video, do share this video with your friends and comment करना मत भूलना। That was all. Thank you for watching and have a very good day.